केंद्रे जलशक्ती मंत्री ने आज जैपूर में जल जीवन मिशन के लिए बठक करने जा रहे हैं इसे लेकर सियम गहलोत ने केंद्रे मंत्री को निशाने पर लिया है सियम गैलोत ने लिखा कि केंदर जलशर्टी मंतरी ने जैपुर में जल जीवन मिशन के लिए बाठक बुलाई है जिसमें सभी सांसदों को बुलाया गया है जोनता ने लोकसबा की सभी सीटों पर दो-दो बार NDA के सांसद जिता कर भेजे है परन्तु बड़ा दुखद है कि आज तक इन सांसदों जिन में चार केंदर मंतरी भी है उन्होंने राज्य के हितों की रक्षा के लिए केंदर सरकार पर कभी दबाव नहीं बनाया मैं आशा करता हूँ कि आज भाजपा के सांसद केंदर की ओर से राजस्थान के अटकाए गए प्रोजेक्ट्स के लिए प्रिस्ताव पास कर अपनी पाटी केंदरे नित्रितों एवं केंदर सरकार को भेजेंगे सीहम गैलोग ने का कि पिछले कारेकाल में हमारी सरकार ने सर मतुरा से गंगापूर वाया करौली चौत का बरवाड़ा से अजमेर वाया टोंक रतलाम से डूंगरपूर वाया बांसवाड का काम शुरू किया था जिसे मोधी सरकार के आने के बाद रोग दिया गया 2013 में भेलवाडा के रूपा हेली में मेमु कोच फैक्टरी की निव भी रखी गई थी जिसका काम मोधी सरकार ने बंद कर दिया प्रदेश्वासियों की नजरे सांसदों की बैठकपर हैं क्योंकि सब जानना चाते हैं कि उनके सांसद इन योजनाओं का काम बंद करने पर क्या बोलेंगे गहलोत ने कहा कि पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के तेरह जिलों के दस सांसदों की और भी जरता देख रही है कि प्रधानमंत्री की और से स्वैम इसे राश्ट्री परियोजना देने का वादा दो दो बार किया गया इसके बावजूद 13 जिलों की इस जीवनदाईनी पर्योजना को राश्ट्री पर्योजना नहीं बनाया गया है और इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए सवादाता दिनेश कसाना फोन लाइन पर जोड़ चुके है जी दिनेश जैपूर में आजल जीवन मिशन की ये बाठक होने वाली है बहुत ही महतुपूर ये बाठक मानी जा रही है सियम अशोग गहलोत ने तंजभी कसा है क्या जानकारी इस पूरे मामले को लेकर का जीवन मिशन केंदर प्रवड़िस परयोजना है और इसके तहट हर गर नल पहुचाने का केंदर सरकार जो प्लान है उसके तहट 45-45 प्रतिसद के मागेदारी केंदर और राज्यों किया और 10 प्रतिसद जो अन्सोर्सेस से हैं इस तरह से केंद्री जल सक्ति मंद्री हैं गजेंदर सिंग से खावत उन्होंने आज ये बैठक जल जीवन मिशन को लेकर जैपूर में रखी है और इस बैठक में सभी जो सांसद हैं लोकसभा के 25 उनको इस बैठक में बुलाया गया है तो सभी 25 सांसद चुंकि राज़तान स राज़तान से बैठक से पहले मुख्यमंद्री असुग गैलोध ने इक बड़ा बयान जारी किया है और इसमें इन Sandsदों को ध़ीवन को घेज़नाय का काम मुख्यमंद्री असुग गैलोध ने किया है सियमाला के लगतार इस बात को कहते रहे हैं कि 25 सांसद दो बर एंडिय गवर्मेंट में राजस्तान से 25 सांसद जीद कर गए हैं लेकिन कोई बड़ा प्रोजेक्ट केंदर से राजस्तान को नहीं मिला है इसे मैं उन्होंने उम्मीद जताइए कि जलशक्ति मंतरी पिराजस्तान से हैं जोषपूर से सांसद हैं बड़ा प्रोजेक्ट रखेंगे कि ERCP का जो इस्टन कैनल प्रोजेक्ट है इस्टन राजस्तन कैनल प्रोजेक्ट है उसको राष्ट्री प्रोजेक्ट तोसित किया जाए इसका दमाव किन सरकार पर बनाएंगे तो कि 13 जिलों की यह योजना है और इसके साथ ही बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं चाहे मेमू कोज फेक्टरी विलवडा की बात हो या कई जिलों जो रेल से अचुते हैं तो ऐसे में उन जिलों में भी रेल परियोजना पहुंचे रेल लाइन विछाई जाए और उसका भी स्क्रीन सिगनल केंजर के और से दिया जाए तो तमाम प्रोजेक्ट जो कि इन सरकार के आठके हुए हैं उसको लेकर मुख्यमंत्री असुग गैलोट ने इन सांसदों की बेठक से पहले ये बयान जारी किया कर और उन्हों ने कहा कि उमीद यह जता ही है इस बेठक के जरिय जिए कि जल सक्ति मंत्री ने वेठक बलाई है तो तमाम शांसद राज़तान के बहले के लिए चुके दो भार राज़तान की जन्ता ने 25 चांसदों को तरहां से चुनकर बेजा Я तो एसिम्हमें राज़तान की जन्ता time की बलाई के लिए जो आज सांसदों की बेठक हो रही है इस बेठक में तमाम प्रोजेक्ट को लेकर एक प्रस्ताव पारिस किया जाए और कैंसर कार पर दवा बनाया जाए इस तरह का तंज गुट्मन पियसू प्यलोथ ने इस बेठक से पहले कचा जी शुगरे दिनेश वतमाम जानकारी साधा करने के लिए